नमस्कार, Prabhasakshi पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में बात करेंगे कि जैसे डायनासोर धरती से गायब हो गए, वैसे ही कांग्रेस भी गायब हो जाएगी, राजनाथ सिंह का तंज। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। राजनाथ सिंह का बड़ा दावा। गुजरात के भावनगर में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए रक्षा मंत्री और भाजपा नेता राजनाथ सिंह ने दावा किया है कि मौजूदा लोकसभा चुनावों के बाद कांग्रेस खत्म हो जाएगी। इस बात पर उन्होंने जोर दिया कि बच्चे अब से दस साल बाद सबसे पुरानी पार्टी के बारे में नहीं बता पाएंगे। सिंह ने दावा किया कि देश में जो माहौल है उससे मुझे लगता है कि इस बार के चुनाव में कांग्रेस खत्म हो जाएगी। उन्होंने कहा कि विपक्षी दल में खड़े होने का साहस नहीं है। भाजपा नेता ने कहा कि मुझे लगता है कि आज से दस साल बाद जब बच्चों से कांग्रेस के बारे में पूछा जाएगा, जब मैं उनकी दुर्दशा देखता हूं तो मुझे दया आती है। जैसे डायनासोर धरती से गायब हो गए, वैसे ही कांग्रेस भी गायब हो जाएगी। सिंह, जो भाजपा उम्मीदवार निमुबेन बंभानिया के लिए एक अभियान रैली को संबोधित कर रहे थे, ने पूर्व राजाओं पर उनकी कथित टिप्पणियों को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर तीखा हमला भी बोला। रक्षा मंत्री ने दावा किया कि उन्होंने लोगों की जमीनें नहीं हड़पी, बल्कि अपनी रियासतों को स्वतंत्र भारत में विलय के लिए पेश किया। राहुल गांधी पर जमकर किया वार। राहुल गांधी पर वार करते हुए राजनाथ सिंह ने कहा कि आज मैं कांग्रेस नेता का भाषण सुन रहा था। उन्होंने कहा कि ऐसे राजा हुआ करते थे जो लोगों की जमीन हड़प कर दूसरों को दे देते थे। जहां तक हमारे देश के राजाओं का सवाल है, उन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक ही अपील पर अपनी सभी रियासतों को भारत में स्थानांतरित करने का निर्णय लिया था। राजनाथ सिंह ने कहा कि केवल तीन राज्यों जूनागढ़, हैदराबाद और भोपाल के विलय के लिए बल का प्रयोग करना पड़ा था। भाजपा नेता ने भ्रष्टाचार को लेकर कांग्रेस पर भी निशाना साधा और दावा किया कि सबसे पुरानी पार्टी के नेतृत्व वाली पिछली सरकारों पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगे हैं, लेकिन कोई यह नहीं कह सका कि अटल बिहारी वाजपेयी या नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकारों के किसी मंत्री पर भ्रष्टाचार का आरोप हो। भ्रष्टाचार को बड़ी बीमारी बताते हुए सिंह ने पूछा कि जब कांग्रेस सत्ता में थी तो उस पर भ्रष्टाचार के आरोप क्यों लगाए गए थे। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।